हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ बहुत ही खास रेसिपी जो है नवरात्रा स्पेशल मथुरा के पेड़े की रेसिपी। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। तो दोस्तों, पेड़े बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है ½ kg मावा। ये मेरा घर का बनाया हुआ मावा है। अगर आप इसकी रेसिपी जानना चाहते हैं तो आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। गैस पर मैंने आयरन की कढ़ाई ली है। आयरन की कढ़ाई में बनाई गई मिठाई अच्छी बनती है और हमारी हेल्थ को भी नुकसान नहीं पहुंचाती है। इसमें मैं खोया को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ करके डाल दूंगी। ये जो मावा है मेरा सॉफ्ट मावा है। अगर आपका थोड़ा हार्ड मावा होता है तो आप इसे कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। गैस की फ्लेम को हमें लो मीडियम कर देना है और लो मीडियम फ्लेम पर हमें इसे हल्का सा मेल्ट हो जाने तक पका लेना है। ध्यान रहे, गैस की फ्लेम को हमें फुल नहीं करना है, वरना जो मावा है वो नीचे से चिपक जाएगा और जो हमारे पेड़े बनेंगे वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। मावा जब इस तरह से हल्का मेल्ट हो जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच घी। मैंने यहाँ देसी घी डाला है और इससे क्या होगा कि जो ये मावा है वो कढ़ाई के चिपकेगा नहीं और अच्छे से भुन जाएगा। इसमें हम 1 चम्मच घी और ऐड कर लेंगे। और दोस्तों, गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखते हुए हमें इसे लगभग 4 से 5 मिनट इसी तरह से लगातार चलाते हुए पका लेना है। लगभग 5 मिनट हो गए हैं हमें इसे पकाते हुए लो फ्लेम पर, और ये जो मावा है वो एकदम अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। इलायची पाउडर मैंने एकदम बारीक नहीं लिया है, थोड़ा दरदरा लिया है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ। मावा को इस तरह से फैला करके हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये जो मावा है वो ठंडा हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। मैं यहाँ पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ। मथुरा के पेड़े में मावा के ठंडे होने के बाद ही चीनी डालनी चाहिए। मैं यहाँ 1/4 कप चीनी डाल रही हूँ। ग्राम में है 150 ग्राम। अगर आप थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो 200 ग्राम डाल सकते हैं। अब हम इस चीनी को मावे में एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही आसानी से ये चीनी मावे में अच्छे से मिक्स हो जाती है। मावे को हमें चम्मच की सहायता से इस तरह से मेल्ट करते रहना है जिससे चीनी एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए और जो मावे का टेक्सचर है, जो पेड़े का टेक्सचर होगा वो भी एकदम अच्छा हो जाएगा इस तरह से करने से। दोस्तों, ऐसा करने से पेड़े बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और चीनी भी मावे में एकदम अच्छे से मिक्स हो जाएगी। चीनी को मावा में एकदम अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद मैंने इसे डो की शेप में ला करके एक प्लेट में निकाल लिया है। अब हम इसके पेड़े बनाएंगे। मैंने यहाँ पर एक चम्मच ली है, इसकी सहायता से हम इसके पेड़े बनाएंगे। ये देखिए, चम्मच में इस तरह से हमें इस डो को लेना है और हथेली में इस तरह से हल्के हाथों से गोल गोल घुमाते हुए हम इसका पेड़ा तैयार कर लेना है। मैं यहाँ पर छोटे और गोल साइज़ के पेड़े बना रही हूँ, आप कोई भी शेप और साइज़ दे सकते हैं।
एक एक करके बाकी सभी पेड़े भी हम इसी तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। चम्मच से इस तरह से पेड़े बनाने से एक ही साइज़ के पेड़े बनकर तैयार होते हैं। इस तरह से ये स्वादिष्ट मथुरा जैसे पेड़े बनाना बहुत ही आसान है। आप सभी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। तो दोस्तों, देखा आपने कितनी आसानी से और कितने कम समय में ये स्वादिष्ट मथुरा वाले पेड़े बनकर तैयार हो गए हैं। तो इस नवरात्रा आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। माता रानी को भी भोग लगाइएगा और ख़ुद भी खाइएगा। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करिएगा जिससे आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आप इस स्वादिष्ट पेड़ों का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।